हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूँ राजवंत पांडे और आज हम बात करेंगे कला विषय से tgt pgt एग्ज़ाम देने वाले छात्रों के लिए महत्वपूर्ण पुस्तकों के बारे में। जैसा कि मुझे कई कमेंट्स और कॉल आ रहे थे कि कला विषय से टीजीटी या pgt एग्ज़ाम के लिए हम कौन सी पुस्तक खरीदें या किन पुस्तकों का अध्ययन करें, तो आज हम इस कक्षा में उसी पर चर्चा करेंगे कि आपके लिए कौन सी पुस्तकें महत्वपूर्ण हो सकती हैं या किन पुस्तकों की तैयारी करके आप अपने एग्ज़ाम में अच्छे अंक हासिल कर सकते हैं। जैसा कि कला विषय विशेष होता है और इसके छात्र भी विशेष होते हैं। यदि इस विषय की तैयारी पूरे मन से की जाए तो यह रुचिकर भी है और सफलता के प्रतिशत बढ़ जाते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं पुस्तकों के बारे में जिनका अध्ययन आपको कला विषय के लिए टीजीटी तथा pgt में करना है। सबसे पहली पुस्तक तथा सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक की बात करें तो वह है भारतीय चित्रकला एवं मूर्तिकला का इतिहास, जो कि डॉक्टर रीता प्रताप द्वारा लिखा गया है। यदि आप तैयारी के शुरुआती स्टेज में हैं तब भी यह पुस्तक आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। हालांकि शुरुआत में इसमें कुछ तथ्य गलत दिए गए हैं, लेकिन इनके बावजूद भी यह पुस्तक काफ़ी महत्वपूर्ण है और आपकी तैयारी के लिए काफ़ी ज़रूरी भी है, चाहे आप टीजीटी का एग्ज़ाम देने जा रहे हो या pgt का एग्ज़ाम देने जा रहे हो। यह पुस्तक काफ़ी सरल भाषा में लिखी गई है एवं सभी छात्रों को अच्छी तरह से समझ में आती है। इस पुस्तक में आपको आदिकाल की चित्रकला, बौद्ध काल की चित्रकला, मध्यकाल की चित्रकला, मुगल काल की चित्रकला, राजस्थानी चित्रकला, पहाड़ी चित्रकला, आधुनिक चित्रकला, मूर्तिकला आदि विषयों पर ज्ञान प्राप्त होता है। कला विषय से tgt pgt की तैयारी करने वाले छात्रों में यह पुस्तक काफ़ी महत्वपूर्ण है एवं लोकप्रिय है। इस पुस्तक में आधुनिक कला के भाग में आपको तंजोर शैली, मैसूर शैली, उड़ीसा के पटचित्र, कालीघाट के पटचित्र, कंपनी शैली, पटना शैली, विदेशी कला का आगमन, राजा रवि वर्मा, A V Hebbel, Abanindranath Tagore, Rabindranath Tagore, Gaganendranath Tagore, Nandlal Bose, Yamini Ranjan Ray, Asit Kumar Haldar, K Venkatappa, Sharda Charan Vakil, Asit Kumar Haldar, Shailendra Nath Dey, Kshitindra Nath Majumdar, Abdul Rahman Chughtai, Mukul Chandra Dey आदि सभी महत्वपूर्ण आधुनिक कलाकारों के बारे में जानकारी प्राप्त हो जाती है। इस पुस्तक में विषय वस्तु को काफ़ी अच्छी तरह से प्रस्तुत किया गया है, तो आप इस पुस्तक को ले सकते हैं और अपनी तैयारी कर सकते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण पुस्तक है आधुनिक भारतीय चित्रकला, जो डॉक्टर गिरिराज किशोर अग्रवाल द्वारा लिखी गई है तथा काफ़ी महत्वपूर्ण पुस्तक है।
इस पुस्तक में आपको आधुनिक कला शैलियाँ एवं आधुनिक कलाकारों के बारे में विस्तृत रूप से अच्छी जानकारी मिल जाती है। जैसा कि आपको नाम से ही पता होगा, इस पुस्तक में आपको केवल आधुनिक कला से ही जानकारी प्राप्त होती है, लेकिन काफ़ी विस्तृत जानकारी प्राप्त होती है एवं सरल भाषा में लिखी गई है, तो आपको काफ़ी अच्छी तरह से समझ में भी आता है। आधुनिक भारतीय चित्रकला को पढ़ने के लिए यह पुस्तक काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसी पुस्तक के समकक्ष तीसरी पुस्तक है समकालीन भारतीय कला, जो डॉक्टर ममता चतुर्वेदी द्वारा लिखी गई है। यहाँ पर भी आपको समकालीन कला एवं समकालीन कलाकारों के बारे में अच्छी तरह से जानकारी प्राप्त हो जाती है। पिछले वर्षों का पेपर उठाकर देखेंगे तो वहाँ पर आपको पता चलेगा कि समकालीन कलाकारों से काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं। आधुनिक एवं समकालीन कलाकारों से लगभग 50% से अधिक प्रश्न पूछे गए थे पिछली बार। तो इस टॉपिक का अध्ययन आपको गहन करना है। डॉक्टर गिरिराज अग्रवाल एवं ममता चतुर्वेदी की पुस्तकों में से कोई एक ही पुस्तक आपके लिए आवश्यक है, चाहे आप गिरिराज अग्रवाल की ले लें या ममता चतुर्वेदी की ले लें, दोनों के विषय वस्तु समान है। अगली पुस्तक है प्राचीन भारतीय कला एवं स्थापत्य, जो के सी श्रीवास्तव द्वारा लिखी गई है। इस पुस्तक से आपको प्राचीन भारतीय कला के बारे में अच्छी जानकारी प्राप्त हो जाएगी। कला के साथ साथ आपको स्थापत्य कला के बारे में भी अच्छी जानकारी प्राप्त हो जाएगी। प्राचीन भारतीय कला के विषय पर जानकारी प्राप्त करने के लिए यह काफ़ी महत्वपूर्ण पुस्तक है, जिसका आप प्रयोग कर सकते हैं। इस पुस्तक में आपको पूरा पाषाण, नव पाषाण, मध्य पाषाण तथा महत्वपूर्ण पाषाण काल की चित्रित गुफाओं के बारे में जानकारी प्राप्त होती है, जो कि आपके दोनों परीक्षाओं की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। यह पुस्तक भी काफ़ी सरल भाषा में लिखी गई है और आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगली पुस्तक है भारत की समकालीन कला एक परिप्रेक्ष्य, जो कि प्राणनाथ मांगो द्वारा लिखी गई है। इस पुस्तक की भाषा थोड़ी कठिन है, लेकिन इसकी विषय वस्तु काफ़ी महत्वपूर्ण है। यदि आप अपनी तैयारी को एक अच्छी धार देना चाहते हैं, एक तेज़ धार देना चाहते हैं, तो आप इस पुस्तक को अवश्य पढ़ें, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसे महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलेंगी जो कि बाकी पुस्तकों से हटकर है। इस पुस्तक में भारत की समकालीन कला का अच्छा विश्लेषण किया गया है। अब आप सोच रहे होंगे कि बोर्ड द्वारा जो विषय वस्तु जारी की गई है, जो पाठ्यक्रम जारी किया गया है, वो तो बहुत थोड़ा सा है, तो मुझे इतनी सारी पुस्तकों को पढ़ने की क्या आवश्यकता है। तो आपको बता दें कि बोर्ड द्वारा जो पाठ्यक्रम आपको बताया गया है वह काफ़ी संक्षिप्त रूप में है।
उसको जब हम विस्तृत रूप में करेंगे, उसका विश्लेषण करेंगे, तब आपको समझ में आएगा कि वह पाठ्यक्रम संक्षिप्त रूप में है और उसका विस्तृत रूप जो है वो काफ़ी अलग है। यदि आप केवल उन्हीं टॉपिक्स को पढ़ते हैं जो कि पाठ्यक्रम में बताए गए हैं तो फिर आप tgt या pgt की परीक्षा को कभी भी क्रैक नहीं कर पाएंगे। जैसा कि आपको पता होगा कि आपके पाठ्यक्रम में अर्थात tgt के पाठ्यक्रम में यूरोपियन कला को शामिल नहीं किया गया है, परंतु आप किसी भी साल का पेपर उठाकर देख लीजिए, कम से कम 10 प्रश्न तक यूरोपियन कला से पूछे जाते हैं। ऐसे ही आप बोर्ड द्वारा बताए गए पाठ्यक्रम पर पूरी तरह से निर्भर नहीं हो सकते हैं। आपको पिछले विगत वर्षों की परीक्षाओं के हिसाब से अपना पाठ्यक्रम तय करना होगा और उस तरह से आपकी पढ़ाई करनी होगी ताकि आप सफलता को प्राप्त कर सकें। tgt pgt art के पाठ्यक्रम पर भी विश्लेषित वीडियो आपको जल्द ही मिलेगी, जिसमें आपको ये बताया जाएगा कि आपको tgt या pgt के लिए क्या-क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है और किस तरह से पढ़ना है। अगली पुस्तक की बात करें तो यूथ कंपटीशन टाइम्स की तरफ से कला विषय पर आधारित विगत वर्षों के प्रश्न पत्रों का सॉल्व्ड संस्करण आता है। अर्थात इस पुस्तक में आपको पिछले विगत वर्षों के प्रश्न पत्र जो कि विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए हैं एवं उनके सटीक उत्तर विश्लेषण सहित दिए गए होते हैं। आप जब पिछले विगत वर्षों के प्रश्न पत्रों का अध्ययन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि कई प्रश्न ऐसे होते हैं जो शब्दों को घुमा फिरा कर बार-बार पूछे जाते हैं। अर्थात शब्द अलग होते हैं लेकिन प्रश्न जो होता है उसका माध्यम, उसका मतलब एक ही होता है। ऐसे कई प्रश्न आपको मिल जाएंगे जो कि बार-बार पूछे जाते हैं। तो इसका अध्ययन करके आप उन प्रश्नों को तो तैयार कर ही सकते हैं, बाकी आप प्रश्नों के स्वरूप को भी समझ सकते हैं। आप जो भी तैयारियां करते हैं, जो भी अध्ययन करते हैं, अगर आप उनका अभ्यास नहीं करते हैं तो वो तैयारियां आपकी पूरी तरह से आपको फ़ायदा नहीं पहुंचाती हैं। उन तैयारियों का अभ्यास करने के लिए यह पुस्तक आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस बुक में कई सालों के प्रश्न पत्रों में पूछे गए विभिन्न प्रकार के कोर्सों में पूछे गए प्रश्नों का संकलन मिलता है, जो कि अध्यायवार बांट दिया गया है ताकि आपकी अध्ययन में सरलता हो। इन प्रश्नों के उत्तर भी साथ दिए गए हैं तथा जहां भी ज़रूरी है विश्लेषण भी दिया गया है। लगभग सभी प्रश्नों में प्रश्न के उत्तरों का विश्लेषण दिया गया है। इस पुस्तक में TGT, PGT, LT grade, GIC, DIET, DSSB आदि महत्वपूर्ण परीक्षाओं के महत्वपूर्ण प्रश्न संकलित किए गए हैं। तो यह पुस्तक आपके लिए अभ्यास के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है एवं प्रश्न पत्र के प्रारूप को समझने के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसी तरह की एक दूसरी पुस्तक है जो कि घटना चक्र द्वारा प्रकाशित की जाती है।
इन दोनों पुस्तकों में ज़्यादा कोई अंतर नहीं है, लेकिन घटना चक्र में प्रश्नों की संख्या कुछ कम है। इसमें कुछ परीक्षाओं के प्रश्न सम्मिलित नहीं किए गए हैं, लेकिन TGT, PGT, LT grade, UGC, NET तथा जेआरएफ के सारे प्रश्न पत्रों को, विगत सारे प्रश्न पत्रों को शामिल किया गया है। इस पुस्तक में भी आपको अध्यायवार विभाजित प्रश्न पत्र मिल जाएंगे तथा इन प्रश्नों का हल भी आपको मिल जाएगा। हल के साथ साथ इनका विश्लेषण भी किया गया है, जिससे आपको प्रश्न को समझने में आसानी होगी। इस पुस्तक में विभिन्न परीक्षाओं के कुल छप्पन प्रश्न पत्र शामिल किए गए हैं, जो कि आपको परीक्षा के प्रारूप को एवं अत्यधिक प्रश्नों को समझने में सहायता प्रदान करेंगे। ये पुस्तकें आपके अभ्यास को एक अच्छा रूप देंगी। घटना चक्र एवं यूथ कंपटीशन दोनों बुकों में आप कोई एक पुस्तक लेंगे, आपको दोनों पुस्तक लेने की आवश्यकता नहीं है। अभी तक मैंने आपको जो पुस्तकें बताई वो tgt तथा pgt दोनों परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अर्थात आप चाहे tgt की तैयारी कर रहे हो कला विषय से या pgt की तैयारी कर रहे हो, ये पुस्तकें आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं एवं दोनों परीक्षाओं के लिए इन पुस्तकों को आपको पढ़ना है। परंतु यदि आप pgt की तैयारी कर रहे हैं तो आपके सिलेबस में यूरोपियन कला को सम्मिलित किया गया है एवं यूरोपियन कला से अत्यधिक प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके लिए आपको दो पुस्तकें और लेनी पड़ेंगी जिनका आपको अध्ययन करना पड़ेगा। इसमें से पहली पुस्तक है यूरोपियन चित्रकला का इतिहास, जो कि रवि साखलकर द्वारा लिखी गई है। इस पुस्तक में आपको आदिम कला अर्थात प्राग ऐतिहासिक कला, जिसमें अल्टामीरा, लॉसेल, बिलेंडॉर्फ, लास्को, नवपाषाणकालीन गुफा व उत्तर पाषाणकालीन गुफा का विषय वस्तु मिलेगा। इसके बाद इसमें समकालीन आदिम कला, मिस्र की कला, क्रीटन कला, ग्रीक कला, ईसाई चित्रकला, पंद्रहवीं सदी की चित्रकला जिसे हम आरंभिक पुनर्जागरण भी कहते हैं, इन विषयों पर भी आपको जानकारी मिलेगी। इसी के साथ साथ उच्च पुनर्जागरण या पुनरुत्थान काल की चित्रकला, बारोक कला, अठारहवीं सदी की चित्रकला, उन्नीसवीं सदी की चित्रकला आदि विषय वस्तु भी अच्छी तरह से विश्लेषित मिल जाएंगे। इस पुस्तक में आपको कलाकार की नामावली भी मिलेगी एवं ब्लैक एंड वाइट और रंगीन चित्रों का एक एल्बम भी मिलेगा, जिसमें आपको महत्वपूर्ण चित्र एवं उनके चित्रकारों का अध्ययन करने में सहायता प्राप्त होगी। दूसरी पुस्तक है पाश्चात्य कला, जो कि डॉक्टर ममता चतुर्वेदी द्वारा लिखी गई है तथा काफ़ी महत्वपूर्ण पुस्तक है।
इस पुस्तक में आपको पाश्चात्य देशों की कला के बारे में विशेष विवरण मिलेगा एवं महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलेंगी। यह पुस्तक भी काफ़ी सरल भाषा में लिखी गई है तथा आपके pgt परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ध्यान दें, ये अंतिम की दोनों पुस्तकें केवल pgt के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है, tgt के छात्रों के लिए इनका कोई विशेष महत्व नहीं है। यदि आप pgt की तैयारी कर रहे हैं तो आपको इन सभी पुस्तकों का अध्ययन करना है, परंतु यदि आप tgt की तैयारी कर रहे हैं तो आपको लास्ट में बताए गए दो बुकों को नहीं लेना है। लास्ट की दो पुस्तकें आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं हैं। ध्यान दें, यदि आप pgt की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए एक पुस्तक और भी महत्वपूर्ण हो सकती है, जिसका नाम है आधुनिक चित्रकला का इतिहास, जो कि रवि साखालकर द्वारा लिखी गई है। इस पुस्तक को आप बोनस के रूप में समझें। इस पुस्तक के अंत में एक एल्बम दिया गया है जिसमें विभिन्न महत्वपूर्ण कलाकारों की कृतियां अर्थात उनकी तस्वीरें मुद्रित की गई हैं, छपी हुई हैं। इनको देखकर आपको अच्छी जानकारी प्राप्त हो सकती है तथा आपको याद करने में भी सहायता मिल सकती है। जैसे एलग्रेको का पांचवी मोहर का उद्घाटन, गोया का तीन मई, दाविद का सॉक्रेट्स की मृत्यु, जेरिको का मेदुसा का वीणा, इन सब चित्रों को इसमें प्रिंट किया गया है, जिनको देखकर आप अपने मस्तिष्क पटल पर इनको बिठा सकते हैं। इसके साथ साथ इसमें आपको आधुनिक चित्रकला की पूर्व पीठिका, जिनमें नौ शास्त्रीयवाद, दाविद, रोमांसवाद, जेरिको, देलाग्रा, अंग्र, गोया, एलेग्रो आदि चीज़ों का विस्तृत अध्ययन करने को मिलता है। साथ ही साथ प्रभाववाद, नव प्रभाववाद, उत्तर प्रभाववाद के चित्रकार, प्रतीकवाद व नाभि चित्रकार, फाववाद, घनवाद, अभिव्यंजनावाद, दादवाद व अति यथार्थवाद, सापित चित्रकार, सहज सिद्ध चित्रकार, अमेरिका की कला, मैक्सिकन कला, वस्तु निरपेक्ष कला, आधुनिक कला 1945 के पश्चात, आधुनिक कला 1965 के पश्चात एवं भारत की आधुनिक कला के विषय में महत्वपूर्ण विस्तृत जानकारी प्राप्त होती है। ध्यान दें, यदि आप अपनी तैयारी स्वयं से कर रहे हैं, ध्यान दें, यदि आप tgt pgt kala की तैयारी स्वयं से कर रहे हैं तो आपके लिए यह पुस्तकें काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। यदि आप किसी संस्था से जुड़े हुए हैं और वहाँ से तैयारी कर रहे हैं और आपके पास इतनी पुस्तकों को पढ़ने का समय नहीं है, तो tgt के छात्रों के लिए डॉक्टर रीता प्रताप की भारतीय चित्रकला एवं मूर्तिकला का इतिहास एवं यूथ कंपटीशन तथा घटना चक्र में से कोई एक लेकर भी आप तैयारी कर सकते हैं। परंतु pgt के छात्रों के लिए यूरोपियन कला काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ से उनको काफ़ी प्रश्न मिलने वाले हैं, तो उनको यूरोपियन कला से संबंधित पुस्तक भी खरीदनी पड़ेगी। यदि आपको इस वीडियो से कोई जानकारी मिली है जो आपके लिए महत्वपूर्ण है तो आप इस वीडियो को लाइक करें तथा यदि आपके मन में कोई प्रश्न है विषय वस्तु को लेकर या पुस्तकों को लेकर तो आप कमेंट में अपने प्रश्नों को डाल सकते हैं, मैं उनके उत्तर अवश्य दूंगा।
जल्दी ही आपको पाठ्यक्रम की वीडियो विश्लेषण के साथ मिलेगी, अर्थात उस वीडियो में आपको पाठ्यक्रम के बारे में विस्तृत रूप से समझाऊंगा ताकि आपको पाठ्यक्रम से जुड़ी हुई कोई भी समस्या ना रहे, आपको कोई भी कन्फ्यूजन पाठ्यक्रम से जुड़ा हुआ ना बचे। क्योंकि यदि आपको यही नहीं पता होगा कि आपको कितना पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, तो आपकी तैयारी सही दिशा में नहीं जा पाएगी। यदि आपको ये पता होगा कि आपको क्या पढ़ना है, कहाँ तक पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, तो आपकी जो तैयारी है वो सही दिशा में आ जाएगी और आपको जल्दी ही सफलता प्राप्त हो जाएगी। इस वीडियो को अपने अन्य मित्रों को भी शेयर करें ताकि वो भी इसका लाभ उठा सकें और मुझे अन्य वीडियोज़ बनाने के लिए मोटिवेशन मिल सके। धन्यवाद।